बी पार्ट सेकेंड ईयर के विद्यार्थियों, ई व्याख्यान में आपका स्वागत है। हम प्रथम प्रश्न पत्र के अंतर्गत उद्धव शतक के पदों का पाठ कर रहे थे और अब उद्धव शतक समाप्ति की ओर है। आप इसके प्रसंग से भली भांति परिचित हो हो चुके हैं। उम्मीद करती हूँ आप इन व्याख्यानों से लाभान्वित हुए होंगे। आज आपको पद संख्या अट्ठासी, नवासी, नब्बे, इक्यानवे, बानवे तक के पदों की व्याख्या करवाई जाएगी। मैं पद का पाठ करती हूँ। ठाम ठाम जीवन विहीन दीन दिसे सबे, चलती चबाई बात तापत घनी रहे, कहे रत्नाकर नय चैन दिन रैन परे, सूखी पत छीन भई तरुणी अनी रहे, जारो अंग सब तो विधाता है यह यहाँ को भयो, ताते ताही जारन को ठसक ठनी रहे, बगर बगर वृषभान के नगर नित भीष्म प्रभाव भीषम प्रभाव ग्रीष्म ऋतु बने रहे। यहाँ पर श्लेष के माध्यम से भीषण ताप वाली ग्रीष्म ऋतु और गोपियों की दशा का वर्णन इसमें किया गया है कि विरह के ताप से वो कैसी हो गई है। तो इस पद के दो अर्थ निकलते हैं और उन दोनों अर्थों में एक विरह के संदर्भ में निकलता है कि विरह के पक्ष में नायिकाओं की या गोपियों की क्या दशा हो गई है, और दूसरा है ग्रीष्म ऋतु में। तो विरह के पक्ष में श्लेष होने के कारण दो अर्थ हैं। तो पहला अर्थ ये निकलता है कि हे उद्धव, विरह व्यथा के कारण हम सब लोग जीवन विहीन और दुखी दिखाई दे रहे हैं। अर्थात कि हम सब जीवन, हमारा शरीर तो है, भौतिक शरीर तो है, लेकिन उसमें जीवन की आस नहीं है और सब दीनहीन से हैं। हमारी स्थिति बड़ी दारुण है, हम दुखी हैं, निराश्रित हैं, आशाहीन हैं और श्री कृष्ण की वियोग की दशा को हम झेल रहे हैं। चलती चबाई बात तापन घनी रहे और चारों ओर निंदा की बातें, निंदा भरी बातें और हमारे और कृष्ण के प्रसंग को लेकर के न जाने कैसी कैसी बातें कही जाती हैं, तो हमारे मन में ताप घन, तापत घनी रहे, बहुत अधिक पीड़ा और बढ़ जाती है। कहे रत्नाकर न दिन चैन रण पर रैन पड़े। कवि रत्नाकर कहते हैं कि इस तरह की बातें सुन करके हमें न तो दिन में चैन मिलता है और न रात को मिलता है, अर्थात हम दिन और रात प्रतिपल प्रतिक्षण व्यथित रहती हैं, बेकल और बेचैन रहती हैं। सूखी पत छीन भई तरुण तरुणी अनी रहे, और हम सब ब्रज की तरुणियां हैं, वो कैसी हो गई हैं, विरह व्यथा से सूख कर कृशकाय हो गई हैं, सूख गई हैं, अर्थात अब ये शरीर है वो हड्डियों का ढांचा मात्र रह गया है। और दूसरा यहाँ भी यह भी अर्थ निकलता है कि विरह व्यथा से सूख करके हम लज्जाहीन हो गई है, अर्थात श्री कृष्ण के प्रति हमारा प्रेम है और हमारी जो विरह व्यथा से स्थिति उत्पन्न हुई है उसके कारण समस्त ग्रामवासियों पर हमारा संबंध है वो जग जाहिर हो गया है और मानो अब हम लज्जाहीन सी भी बन गई हैं।
जारो अंग अब तो विधाता है यहाँ यहाँ भयो, ताते ताही जारन को ठसक बनी रहे। अर्थात यहाँ पर कह रहे हैं कि ब्रज की वो जो युवतियाँ हैं वो कह रही हैं कि अब तो मानो कामदेव का नित्य यहाँ पर निवास ही रहता है। जारो अंग और हमारे समस्त अंगों को मानो ये जलाने घुलाने में लगा हुआ है। अर्थात कामदेव स्वयं भी अंगहीन है, अनंग कहा जाता है उसको, शिव के क्रोध के कारण वो भस्म हो गया था। तो कह रहे हैं कि कामदेव मानो सर्वत्र यहाँ बना हुआ है और हम भी इसी विरह व्यथा में हमको भी वो जलाने की धुन या ठसक लगी है, उसको जिद लगी हुई है और एक न एक दिन हमको वो जला करके स्वयं की भांति अनंग बना देगा, शरीर विहीन बना देगा। अर्थात हमारे शरीर का अस्तित्व भी समाप्त हो जाएगा कृष्ण की विरह की दशा के कारण। एक दिन ऐसा अवश्य आएगा। यदि कृष्ण हमसे नहीं भेंट करते हैं या उनसे साक्षात नहीं होता है तो। बगर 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 नगर, वृषभानु के नगर ने तो भीषम प्रभाव ग्रीष्म ऋतु बने। वृषभानु के नगर में घर घर विरह व्यथा का भीषण प्रभाव इस काल में भी बना हुआ है। वृषभानु का नगर अर्थात जो राधिका का, राधिका के पिता का या राधिका का नगर है, वहाँ पर भी विरह व्यथा का भीषण प्रभाव अर्थात बहुत अधिक कठोर प्रभाव, दारुण दृश्य वहाँ पर दिखाई दे रहा है, इस समय वहाँ बना हुआ है। अब ये तो गोपियों के संदर्भ में विरह की स्थिति में है। दूसरा ग्रीष्म ऋतु की स्थिति का भी इसमें अर्थ निकलता है। तो यहाँ पर उसको निकलता है कि हे उद्धव, यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु होने के कारण सब स्थान जल से रहित हो गए हैं, यहाँ पर सूखा पड़ गया है और वो प्रभाहीन अर्थात कांतिहीन हो गए, हरियाली समाप्त हो गई है, जल नहीं है और सूर्य के भीषण ताप के कारण यहाँ पर मानो प्रकृति भी है सूखे पत्तों वाले ठूंठ हो गई है। और यहाँ वायु इतनी तीव्र चलती है कि लू के थपेड़े से प्रतीत होते हैं, वो शरीर को दिन रात झुलसाते रहते हैं और इस भीषण ताप के कारण न दिन में चैन है और न रात में चैन है। वृक्षों के सूख पत्तहीन भई तरुणी अनी रहे और वृक्षों के सम, वृक्षों के जो समूह हैं वो भी पत्तों से रहित हो गए, अर्थात बहुत अधिक भीषण ताप के कारण और जल के अभाव के कारण नमी सूख गई है, हरियाली सूख गई है और वृक्ष अब ठूंठ में परिवर्तित हो गए हैं, पत्तहीन पत्तों से रहित हो गए हैं। अब तो यहाँ पर सूर्य ही यहाँ का विधाता बना हुआ है, जारो और हमारे सम, सब अंगों को वो अपनी बहुत अधिक लू से, गर्म हवाओं से, गर्म थपेड़ों से जला रहा है और सर्वत्र गर्मी ही गर्मी या ग्रीष्म ही ग्रीष्म फैला रहा है और हम सब ब्रजवासी उसमें जल रहे हैं।
सूर्य वृष राशि में आ जाने के कारण वृषभान अर्थात सूर्य जो है वो वृष राशि में प्रवेश हो गया है और उसके कारण ग्रीष्म ऋतु का जो प्रभाव है वो भीषण बना हुआ है और ये न जाने कब तक बना रहेगा, भीषण गर्मी पड़ रही है। तो इस भांति इसमें दो अर्थ निकल रहे हैं, एक पूरा का पूरा सटीक बैठता है ग्रीष्म ऋतु के प्रभाव के कारण, दुष्प्रभाव के कारण, और दूसरा कृशकाय होती हुई गोपियों की दशा पर। बहुत ही सुंदर ढंग से कवि कवि ने, कवि का कला कौशल इसमें दिखाई देता है। रहती सदा हरियाई ही घावनी में, उरद उरद उसास सो झकोर पूर्वा की है, पीव पीव गोपी पीर पूरित पुरकारती है, सोई रत्नाकर पुकार पपीहा की है, लागी रहे नैनन से नीर की झरी ओ, उठे चित्त में चमक तो चमका चपला की है, बिनु घनश्याम घाम धाम ब्रज मंडल में उधो नित बरसती बहार बरखासी है। अब यहाँ पर गोपियाँ कहती हैं कि हे उद्धव, यहाँ तो हम गोपियाँ जो हैं श्री कृष्ण के विरह के कारण नित प्रति हमारे हृदय के घाव हैं वो सदैव हरे ही रहते हैं। अर्थात श्री कृष्ण की पीड़ा का अंत होने में ही नहीं आता, जो विरह से उत्पन्न हुई पीड़ा है उनकी हमने उनसे प्रेम किया और उस निष्ठुर ने छोड़ करके यहाँ से प्रस्थान करके मथुरा में अपना निवास स्थान बना लिया और मुँह मुँह फेर करके हमें पूछ भी नहीं रहा है और तुम्हें हमें हमारे पास भेजा है तो तुम हमें योग का संदेश दे रहे हो, योग का उपदेश दे रहे हो जो बिल्कुल भी नीति संगत नहीं है। ऐसे में गोपियां कह रही हैं कि हे हे उद्धव, रहती सदाई हरियाई ही घावन में, कि वर्षा ऋतु में जैसे सर्वत्र हरियाली रहती है वैसे ही उसी के समान विरह व्यथा से हमारे जो पीड़ित हृदय हैं उनके घाव सदा ही हरे बने रहते हैं। अर्थात जैसे वर्षा ऋतु के कारण प्रकृति में हरितिमा छाई रहती है, उसी भांति हमारे घाव भी श्री कृष्ण की निरंतर स्मृतियां हम पे बनी रहती हैं, हमें दग्ध करती हैं, पीड़ित करती हैं और हमारे घाव हरे भरे अर्थात बहुत अधिक पीड़ा पहुंचाने वाले बने हुए रहते हैं। उरद उसासो जकोर पूर्वा की है और पूर्व दिशा की पुरवाई की भांति झोंक, पुरवाई के झोंकों के समान निराशा से भरे हुए दीर्घ निश्वास या उच्छ्वास के झकोरे सदैव चलते ही रहते हैं। अर्थात हम विरह की दशा के मारे उच्छ्वास, श्वास प्रश्वास की प्रक्रिया है वो दीर्घ निश्वासों में परिवर्तित हो गई है। पीव पीव गोपी पीर पूरित पुकारती है, जैसे वर्षा काल में पपीहा पीव पीव की रट लगाता है, उसी भांति पीड़ा से परिपूर्ण होकर के गोपियां भी अपने प्रिय को सदा ही पुकारती रहती हैं। विरह की <clears throat> विरह अग्नि में जलती हुई विरह वेदना से भरी हुई गोपियां हैं, वो अपने प्रिय की रट लगाती हैं। एक और पपीहा वर्षा ऋतु में रट लगाता है और हम तो सदैव ही लगाती रहती हैं।
लागी रहे नैननी सो नीर की झरी ओ, और हमारे <coughs> नेत्रों से नीर की झरी अर्थात अविरल अश्रु प्रवाहित होते रहते हैं, अश्रुओं की सदैव झड़ी लगी रहती है। जैसे वर्षा ऋतु में झड़ी लगी रहती है, निरंतर सावन के महीने में या पावस काल में बरसात होती ही रहती है, निरंतर चलती रहती है, उसी भांति हमारे नेत्रों पर भी मानो वर्षा ऋतु, वर्षा छाई हुई है और कभी ये बंद ही नहीं होती। अर्थात भाव यह है कि हमारी पीड़ा कभी समाप्त ही नहीं होता, हमारे दुख का जो मूल कारण है वो समाप्त ही नहीं हो रहा है। उठे चित्त में चमक को चमका चपला की है, बिनु घनश्याम घाम धाम धाम ब्रज मंडल में उधो नित बसती बाहर बरसा की है। यहाँ पर गोपियाँ कह रही कि हे उद्धव, जैसे यहाँ चपला और उठे तो चित्त में चमक और हमारे चप, जैसे वर्षा काल में घने बादलों में बिजली चमकती है, उसी भांति कभी कभी टीस चमक की भांति, बिजली की दामिनी की भांति हमारे हृदय में और अधिक पीड़ा चमक उठती है, अर्थात और अधिक घर कर जाती है। बिनु घनश्याम, बिना बादल के, ब्रज मंडल के स्थान स्थान में बिना काले बादलों के, अर्थात कृष्ण के वियोग में भी ब्रज मंडल में तो मानो धाम धाम प्रत्येक स्थान पर नित्य प्रति ही वर्षा होती रहती है। अर्थात यहाँ पर गोपियों ने वर्षा ऋतु के सामने से अपनी भावदशा का वर्णन किया है। विद्यार्थियों, सूर का भी ऐसा ही एक पद है कि निस दिन बरसत नैन हमारे, जब ते सदा रह रहत पावस ऋतु इन पे, जब ते शाम सिदारे। अर्थात जब से कृष्ण गए हैं तब से इन नेत्रों पर सदा पावस ऋतु ही रहती है। तो ये भाव साम्य बिल्कुल सटीक यहाँ पर बैठता है। <coughs> अगला पद है, जात घनश्याम के ललात द्रग कंज पाती, घेरी दिख साध भौर भीर की अनी रहे, कहे रत्नाकर विरह विधु बाम भयो, चंद्रहास ताने घात गालत घनी रहे, शीत घाम बरसा विचार बिनु आने ब्रज, पंचवान बाननी को उमर ठनी रहे, काम विदना सो लही फरत दवामी सदा, दर्द दिवैया ऋतु सरद बनी रहे। कवि रत्नाकर यहाँ पर कह रहे हैं कि जो गोपियाँ हैं वो उद्धव से कहती हैं कि कैसे जो शरद ऋतु का वर्षा के पश्चात शरद आता है, शरद में पूरी प्रकृति एकदम स्वच्छ और निर्मल हो जाती है, काले बादल हट जाते हैं और काले बादल हट जाने के पश्चात प्रकृति अपने एक सुंदर स्वच्छ निर्मल रूप में दिखाई देती है, जिसकी वर्षा के पश्चात प्रकृति की मलिनता भी धुल जाती है। तो यहाँ पर कहती है जात घनश्याम के, अर्थात घनश्याम के जाने, श्री कृष्ण के जाने से और काले काले बादलों के जाने, शरद काल में काले काले बादलों के हट जाने से द्रग कंज पाती जो नेत्रों रूपी कमल हैं, जिस अर्थात शरद शरद ऋतु में काले काले बादलों के हट जाने पर कमल खिल जाया करते हैं। सूर्य का प्रकाश जैसे ही आता है, सूर्य के प्रकाश को पा करके और कमल खिल जाते हैं, लाल कमल खिल जाते हैं। उसी भांति कृष्ण के चले जाने से हमारे नेत्र रूपी कमल भी जात घनश्याम के अर्थात श्री कृष्ण के चले जाने से हमारे नेत्र, जो कमल रूपी नेत्र हैं, वो भी अत्यधिक रुदन के कारण लाल हो गए हैं। अर्थात निरंतर अश्रु प्रवाहित होते रहते हैं तो नेत्रों का जो प्राकृतिक रंग है, वो समाप्त होकर के लाल ही बने रह गए हैं। तो कह रहे हैं कि हम भी, हम श्री कृष्ण के दर्शनों के लिए ललचाते रहते हैं। देखी दिख, घेरी दिख साध भोर भीर की अनी रहे। और उनकी दर्शनों की अभिलाषा या कामना को लिए तीव्र इच्छा रूपी भोरों की सेना, अनी अर्थात सेना हमको घेरे रहती है, भ्रमर की सेना हमें घेरे ही रहती है। चंद्रहास ताने घात घालत घनी रहे और विरह रूपी चंद्रमा है, वो भी अब हमसे बाम भयो अर्थात विपरीत हो गया है। अर्थात जो चंद्रमा है, जो संयोग काल में आनंद देता है, जिसकी चंद्रिका सुखदाई लेती है और प्रेम और अधिक द्विगुणित होकर के हृदय में उपसता है उसकी सौंदर्य को देख करके, लेकिन अब वही हम हम पर विपरीत हो गया है, हमें बहुत अधिक और पीड़ा दे रहा है। और जो ये चांदनी भी है, वो चंद्रहास अर्थात चंद्रहास जो एक घातक रावण की तलवार थी, वो हमें चांदनी रूपी तलवार को तान करके मानो हमें पीड़ा पहुँचा रहा है, घातक बना हुआ है, घातक वार कर रहा है, हमें हमारे लिए मारक सिद्ध हो रहा है। पंच बान बानने की उम्र ठनी रहे, शीत घाम वर्षा विचार बिनु आने। और इस ब्रज में तो शिशिर, ग्रीष्म, वर्षा ऋतु इन सब का पंचबाण लेकर के मानो कामदेव ने यहाँ पर झड़ी ही लगा दी है। अर्थात कामदेव ने ये ठान कर के आया है कि अपने संपूर्ण प्रभाव के साथ ब्रज में विराजेगा और हमें पीड़ित करता रहेगा। काम भिदना सो लही फरद दवामी सदा, दर्द दिवैया शरद ऋतु बनी रहे। अर्थात कामदेव रूपी विधाता ने तो फरद अर्थात यहाँ रहने का पट्टा बना लिया है, दवामी स्थायी पट्टा ही बना लिया है और वो कष्टदायी हमारे लिए बन करके शरद ऋतु की, शरद ऋतु <coughs> दर्द दिवैया अर्थात हमको दर्द दर्द, पीड़ा या कष्ट प्रदान करने वाली शरद ऋतु यहाँ सदा बनी रहे। कामदेव ने ऐसा यहाँ पर प्रभाव बना लिया है, स्थायी रूप से मानो रहने का पट्टा बना लिया है कि जैसे शरद ऋतु सबसे अच्छी होती है, निर्मल, शुद्ध, पवित्र होती है, तो उसका यहाँ पर मानो ब्रज में कामदेव की कृपा से सदैव यहाँ शरद ऋतु ही बनी रहती है और हमें कृष्ण की पीड़ा और अधिक सताती रहती है।
अगला पद है विद्यार्थियों, रीति परे सकल निसंग कुसुमायद के। दूर निसंग दूर दूरे काने पे न ताते चले चारो है, कहे रत्नाकर बिहाई वर मानस को लीनो है हुलास हंस बास दुविनारो है, पाला परे आस पे न भावत बतास बतास बारी जात कुमिलात हियो कमल हमारो है, षट ऋतु है वे अने अनंत दिगंत दिगंतनी में इत तो हिमंत को निरंतर पसारो है। यहाँ पर गोपियाँ ऋतुओं के प्रभाव को, ऋतुओं के प्रभाव के माध्यम से अपने वियोग का वर्णन कर रही हैं, उनकी स्थितियों का प्रकट, अपनी स्थितियों को प्रकट कर रही हैं। ऊपर शरद और पावस का शरद और पावस ऋतु का वर्णन किया गया है। यहाँ पर तो करें कुसुमायत कुसुमायत अर्थात कुसुम का जो तर्क, धनुष है, जिसका आयुध है, जिसका शस्त्र है, अर्थात कामदेव। कि मानो कामदेव का जो निशंग है, तरकश है, वो भी खाली हो गया है। हे उद्धव, यहाँ पर कामदेव ने अपना इतना प्रभाव जमाया है, हमें इतनी अधिक पीड़ा जमाई है, इतने बाणों के तीर चलाए, पंचबाण उसने हम पे चलाए हैं, ऐसा वो ठान के बैठा है। और अब तो ऐसा प्रतीत होता है कामदेव के सभी तरकश भी बाण से रहित हो गए हैं। दूर दूरे काने पे ने ताते चले चारों है, क्योंकि कृष्ण तो कहीं दूर जाकर के छिप गए हैं, चले गए हैं इन चारों से। इस कारण इन बाणों का उन पर तो कोई प्रभाव पड़ नहीं रहा है। अर्थात कृष्ण तो इस प्रेम की लीला से मुक्त हो गए हैं और हम गोपियां या ब्रज में रह करके कामदेव के बाणों की मार झेलने के लिए विवश हैं। कहे रत्नाकर बिहाई बर मानस को, अर्थात जो हमारा हृदय रूपी मानसरोवर को छोड़ करके जो कृष्ण है वो कहीं दूर जाकर के बस गया है। हृदय रूपी मानसरोवर को छोड़ करके हमारा जो उल्लास है, लीलो लीनो है उल्लास हंस बार दुविनारो, हमारा जो उल्लास रूपी हंस है वो कहीं दूर जाकर के अपना निवास स्थान बना लिया या हमें दूर कर, हमें, हमसे दूर हो गया है। भाव यह है संक्षेप में, सरल रूप में कि हमारा जो हृदय का उल्लास था वो श्री कृष्ण के साथ ही कहीं अन्यत्र चला गया है। अर्थात हृदय रूपी हमारा जो मानसरोवर है उसको छोड़ करके उल्लास रूपी हंस कहीं अन्यत्र रहने लग गया है। भाव यह है कि हम सुख ने हमारा उल्लास, उमंग और सुख ने हमारा दामन छोड़ दिया है, हमारा साथ छोड़ दिया है, ऐसा यहाँ पर गोपियां कह रही हैं। पालो परे आस में ने भावत बतास बारी जात कुमिलात हियो कमल हमारो है। और इसलिए हे, हे प्रभु, हमें एक बार भी वायु रूपी बात करने की इच्छा नहीं रह गई है।
पाला परे आस ने भावत बतास बारी, अर्थात पाला पड़ गया है और हमें एक बार भी जो वायु रूपी बात करने की कामना हमारी शेष नहीं रह गई है। इसीलिए <clears throat> हमारा जो हृदय रूपी कमल है, जात कुमिलात हियो कमल हमारा हमारा हृदय रूपी कमल है, वो मुरझा गया है, मलिन हो गया है, क्लांत हो गया है, कांतिहीन हो गया है। छह ऋतुएँ <clears throat> तो छह ऋतुएँ कहीं दूसरी जगह बसती होंगी, लेकिन यहाँ तो केवल हेमंत ऋतु का ही प्रसार है। यहाँ पर गोपियाँ कह रही हैं कि जैसे ऋतु परिवर्तन होता है, प्रत्येक ऋतु का आवागमन होता है, हर ऋतु का अपना एक आनंददायी प्रभाव होता है तो किसी का नकारात्मक प्रभाव भी होता है। तो कह रही कि षट ऋतुएँ हैं, उनका चक्र कहीं और चलता होगा, अनंत दिगंतनी अनेक दिशाओं में अनेक स्थानों पर रहता होगा, लेकिन हमारे यहाँ तो हेमंत को निरंतर पसारो है कि निरंतर हेमंत का ही प्रसार रहता है। भाव यह है कि सदैव शीत ऋतु ही यहाँ तो विद्यमान रहती है और उसका पाला हम पर पड़ गया है। पाला पड़ना अर्थात जैसे बर्फ की मार से अत्यधिक शीत के कारण कमल मुरझा जाते हैं, उसी भांति गोपियों के हृदय रूपी कमल भी मूर्छित हो गए हैं। धन्यवाद।